Welcome बच्चों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं जवाहर नवोदय विद्यालय सिलेक्शन टेस्ट 2025 के लिए जो हमारा न्यू syllabus आया है उसमें कैसे प्रश्न आने वाले हैं, कितने प्रश्न आने वाले हैं उसके बारे में। ठीक है, तो आइए देखते हैं। सबसे पहले मैं आपको syllabus के पास ले चलती हूँ। ये हमारा नोटिफिकेशन है बच्चों, ये jnv की साइट पर अवेलेबल है, आप चाहिए तो इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये रहा हमारा जो है पेपर पैटर्न। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि जो हमारा पेपर होगा वो सुबह साढ़े ग्यारह से डेढ़ बजे तक होगा। ठीक है, इसमें तीन सेक्शंस होंगे, टोटल 80 क्वेश्चंस होंगे और जिनके नंबर्स कितने होंगे 100। जो पहला हमारा सेक्शन होगा वो होगा बच्चों मेंटल एबिलिटी टेस्ट यानी मानसिक योग्यता परीक्षण का। इसमें 40 प्रश्न आएंगे और नंबर कितने मिलेंगे 50। दूसरा हमारा अर्थमेटिक टेस्ट होगा यानी गणित का टेस्ट होगा जिसमें 20 क्वेश्चंस आएंगे और 25 मार्क्स मिलेंगे। फिर हमारा लैंग्वेज यानी भाषा, आप हिंदी या इंग्लिश चूज कर सकते हैं, आप और भी काफी लैंग्वेजेस चूज कर सकते हैं, लेकिन चूंकि हम यूपी में रहते हैं तो हम ये मान के चलते हैं कि हम हिंदी या इंग्लिश को चूज करेंगे। तो बच्चों मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज की जो है प्रैक्टिस आपको करवाने वाली हूँ, तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए। तो इसमें से भी आपके 20 क्वेश्चंस आएंगे और टोटल मार्क्स कितने मिलेंगे 25। तो क्वेश्चंस हो गए 80 और मार्क्स हो गए 100। टाइम जो हमें मिलेगा वो मिलेगा 2 घंटे का। ठीक है, टोटल 2 घंटे का टाइम हमें मिलेगा। जो बच्चों दिव्यांग बच्चे हैं उनको 40 मिनट एक्स्ट्रा दिए जाएंगे। उसके बाद से आपको जो ध्यान रखना है वो आपको केवल ब्लू या black ball point pen use करनी है। ठीक है, और ऑप्शन को इस तरह से पूरा काला करना है। ठीक है, काला या नीला जो भी पेन आप यूज कर रहे हैं उस तरह से पूरा फिलअप करना है, ऐसे आधा अधूरा नहीं छोड़ना है वरना आपको उस पर नंबर नहीं मिलेगा। फिर उसके बाद कह रहा है कि आपको 1.25 मार्क्स मिलेंगे हर सही उत्तर के लिए। कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी आपके कोई भी नंबर काटे नहीं जाएंगे यदि आप गलत उत्तर देते हैं। तो आप 80 के 80 प्रश्नों को अटेम्प्ट करेंगे, आप कोई भी क्वेश्चन को खाली छोड़ के नहीं आएंगे। देखिए यहाँ पर जो नेचर ऑफ टेस्ट है इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। का भाग एक जो हमारा होता है वो मानसिक योग्यता परीक्षण का होता है। इस ये एक नॉन वर्बल टेस्ट है, अशाब्दिक टेस्ट लिया जाता है। इसमें केवल फिगर्स और डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। ये जनरल मेंटल एबिलिटी टेस्ट है और इसमें टोटल 10 पार्ट्स हैं और हर पार्ट से 4 क्वेश्चंस आने वाले हैं। ठीक है, 10 भाग हमें पढ़ने हैं। तो पहला भाग जो हमारा होगा वो होगा ऑड मैन आउट का, यानी विषम जो है आकृति को छांटिए। इसमें आपको 4 आकृतियां दी होंगी जिनमें से 3 आकृति किसी ना किसी रूप में एक जैसी होगी और एक आकृति में कुछ तो भिन्न होगा। तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं बच्चों कि इसमें सब में पहले बाहर स्क्वायर बना है, अंदर भी एक स्क्वायर बना है और उसमें क्रॉस किया हुआ है। ठीक है, लेकिन यहाँ पर देखिए इसमें अंदर वाली लाइन में कट है, इसमें भी अंदर वाली लाइन में कट है और इसमें भी अंदर वाली लाइन में कट है, जबकि यहाँ पर बाहर वाली लाइन में कट है। तो हमारा ऑड वन आउट कौन हो गया, ऑप्शन ए।
सेकेंड जो हमारा पार्ट है बच्चों वो आएगा हमारा फिगर मैचिंग का, यानी आकृति मिलान। तो हमें इस तरह से एक जो है समस्या आकृति दी होगी और चार उत्तर आकृतियां दी होंगी, उसमें में से किसी एक आकृति से ये सेम टू सेम मैच करेगी, तो हमें उसी पे टिक करना है जिसमें ये सेम टू सेम मैच करेगी। तो ये हमें देख के पता चल रहा है कि ऑप्शन सी से ये सेम टू सेम मैच कर रही है। थर्ड जो हमारा पार्ट है बच्चों वो आएगा पैटर्न कंप्लीशन का, यानी आकृति पूर्ति। ठीक है, इसमें हमें आकृतियां दी होंगी, उन्हें हमें पूरा करना होगा। तो इसका जो तरीका है करने का वो आप क्या करिए, यहीं पर इस आकृति को पहले पूरा कर लीजिए इस तरीके से। ठीक है, इस तरीके से हमने इसको पूरा कर लिया। उसके बाद से हम चेक करेंगे ऐसा किसमें दिख रहा है, तो ऐसा सेम टू सेम हमें किसमें दिख रहा है, ऑप्शन ए में, तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। पार्ट फोर जो आएगा वो यानी आकृति श्रृंखला पूर्ति परीक्षण, यानी आकृतियों की एक श्रृंखला दी होगी जिसमें कोई ना कोई पैटर्न होगा, उस पैटर्न को ऑब्जर्व करके हमें बच्चों अपने क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा। तो देखिए यहाँ पर हमें दिया हुआ है कि पहले एक लाइन थी तो इन्होंने एक क्रॉस लगाया, फिर एक लाइन और बना दी और एक सर्किल बढ़ा दिया, फिर एक लाइन और बना दी और एक क्रॉस और बढ़ा दिया। तो नेक्स्ट में हम एक लाइन और बढ़ा देंगे और ये हमें पहले से दिया हुआ है एक, एक यहाँ पे सर्किल हम और बढ़ा देंगे। तो ऐसा हमारा कौन सा है, ऑप्शन सी, तो हम ऑप्शन सी को जो है टिक करेंगे बच्चों। नेक्स्ट हमसे कह रहा है पार्ट फाइव यानी पांचवा भाग एनालॉजी का आएगा, यानी सादृश्यता। सादृश्यता में क्या होता है बच्चों, पहली आकृति का जो संबंध दूसरी आकृति से है वही संबंध तीसरी आकृति का हमें चौथी आकृति से ढूंढना होगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं बच्चों कि इस आकृति को 180 डिग्री घुमाया है, यानी उल्टा कर दिया है। तो इस वाली आकृति को हम 180 डिग्री घुमाएंगे तो देखिए ये तो बनेगा नहीं, ये भी नहीं बनेगा, ये भी नहीं बनेगा, ये वाला बनेगा। तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है geometrical figure completion, triangle, square और सर्किल, यानी हमें आकृति को पूरा करना है, ज्यामितीय आकृति को, जिसमें केवल तीन आकृतियां हमें पूरी करनी है। एक तो हमें करना है त्रिभुज, दूसरा हमें करना है वर्ग और तीसरा हमें करना है वृत्त। तो देखिए इसमें हमें क्या करना है, इस तरह का क्वेश्चन आपको दिया है। यहाँ पर एक समस्या आकृति और चार उत्तर आकृतियां दी हुई हैं। सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसको स्केल से नाप लेंगे। तो जब हम इसको स्केल से नापेंगे तो ये आएगा दो सेंटीमीटर और इधर नापेंगे तो इधर आएगा बच्चों वन पॉइंट एट सेंटीमीटर। तो इसको पूरा करने के लिए हमको जो है बढ़ाना पड़ेगा इसको थोड़ा सा। तो हम इसको पॉइंट टू सेंटीमीटर जब बढ़ाएंगे और इधर भी बढ़ाएंगे तब मिलाएंगे। तो हमें देखिए ये वाली आकृति पे फोकस करना है। तो ये वाली आकृति कौन सी है, ऑप्शन ए में। तो ध्यान रखेंगे बिना नापे हम इसको नहीं करेंगे, हमें वर्ग ही बनाना है, दिया हुआ है एग्जैक्टली। तो आप वर्ग या जो आपका ट्राइएंगल यानी त्रिभुज दिया है और सर्कल, तीन ही चीज पे आपको फोकस करना है बच्चों।
फिर कह रहा है मिरर इमेजिंग, यानी जो है दर्पण आकृति। तो इसमें क्या होगा, आपको कुछ लेटर्स दिए होंगे या कुछ आकृति दी होगी, उसकी दर्पण आकृति आपसे पूछेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है बच्चों, एक शीशा लेना है और जो भी क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे उसके आगे रख रख के आपको प्रैक्टिस करते जाना है। आप जब ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे तो क्या होगा, आपके दिमाग में हर अक्षर की मिरर इमेज छप जाएगी, तो फिर आपके लिए क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएंगे। और दूसरी चीज आपको ये ध्यान में रखना है कि शीशा रखा किधर है, कभी-कभी नीचे भी शीशा रख देता है, ठीक है, तो उल्टी आकृति बनेगी या उसे हम जल प्रतिबिंब भी कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए टी की जब ये वाली आकृति उधर जाएगी तो पहले ये वाला टी इधर आके ऐसे बन जाएगा, फिर ये वाला ए आ जाएगा यहाँ पे, फिर बी आएगा तो बी उल्टा हो जाएगा, फिर ये टी आएगा, टी तो सेम टू सेम रहता। तो ये वाली आकृति हमारी कहाँ पे है, डी में, तो डी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट कह रहा है पार्ट जो है एट, यानी भाग आठ, पंचिंग होल्ड पैटर्न, फोल्डिंग और अनफोल्डिंग। तो इसके लिए बच्चों आपको पेपर ले लेना है, खुद फोल्ड करना है, कट करना है, उसके बाद देखना है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो क्वेश्चन दिया हुआ था तो उसको हमने पहले ही कर लिया था, फिर से मैं आपको दिखा देती हूँ। अभी आप मानिए कि ये पूरा प्लेन पेपर है, इसको हमने इस तरह से मोड़ा, ठीक है, फिर इस तरह से मोड़ा, फिर इन्होंने कहा इसको इस तरह से मोड़िए, तो हमने इसको इस तरह से भी मोड़ दिया। उसके बाद इन्होंने कहा यहाँ पे कट लगाइए, इस तरह से हमने इसको मोड़ दिया। उसके बाद इन्होंने कहा यहाँ पे कट लगाई, तो हमने यहाँ पे कट लगाया और यहाँ पर छेद कर दिया, यहाँ पर जो है छेद कर दिया। अब जब हम इसको खोलते हैं बच्चों, देखते हैं खोल के, ठीक है, इस तरीके से देखिए खोल के देखते हैं, तो आपको यहाँ पर जो है छेद दिखाई दे रहे हैं चारों ओर और यहाँ पर स्क्वायर बॉक्स। तो ऐसी आकृति हमें किसमें दिख रही है, तो ऐसी आकृति हमें दिख रही है बच्चों ऑप्शन वन में, तो ऑप्शन वन जो है वो हमारा सही हो जाएगा। तो आप इस तरह से खुद फोल्ड करके जब सीखेंगे बच्चों तो बहुत ही इजीली आपके दिमाग में इमेजेस छप जाएंगी कि किसको काटने पे किस तरह की इमेज बनती है। नेक्स्ट जो हमारा नाइन्थ पार्ट है वो है स्पेस विजुअलाइजेशन। यहाँ पर हमें देखना है कि हमें एक समस्या आकृति इस तरह से दी होगी, ठीक है, और चार उत्तर आकृतियां दी होंगी। पूछेगा कि किस उत्तर आकृति को काटने पर हमें समस्या आकृति मिलेगी, तो यहाँ पे हमें नंबरिंग कर लेनी है। देखिए ये हो गया वन पार्ट, ये हो गया टू और ये हो गया थ्री। तो अब हमें देखना है, तो इसमें देखेंगे तो इसमें वन वाला मैच ही नहीं हो रहा है, इसमें तो चार पार्ट हो गए, इसमें भी हमारा वन वाला बहुत बड़ा है, यहाँ पे देखिए ये दिख रहा है तो ये भी नहीं हुआ। यहाँ पे चेक करते हैं, देखिए वन वाला यहाँ फिट हो गया, टू यहाँ, थ्री यहाँ, तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा बच्चों ऑप्शन डी। नेक्स्ट हमसे कह रहा है एम्बेडेड फिगर, यानी छुपी हुई आकृति। तो हमें जो एक दिए होगी, एक आपको समस्या आकृति दी होगी, चार उत्तर आकृतियां दी होंगी, उसमें कहेगा कि समस्या आकृति किसी न किसी उत्तर आकृति में छुपी हुई है, आपको ढूंढना है। तो आपको यहाँ पर भी सेम पैटर्न फॉलो करना है। तो आप देखिए यहाँ पर एल ड्रॉ हो जा रहा है, ये वाला एल तो ड्रॉ हो जा रहा है, लेकिन ये वाली लाइन नहीं है, तो ये नहीं होगा, इसमें तो है ही नहीं। यहाँ पर भी देखिए एल ड्रॉ हो जा रहा है, लेकिन ये लाइन इधर आ जा रही है, तो ये भी नहीं होगा। यहाँ पर हम चेक करेंगे तो देखिए ये एल ड्रॉ हो जा रहा है, ये वाला एल यहाँ ड्रॉ हो जा रहा है और ये वाली जो लाइन है वो यहाँ ड्रॉ हो जा रही है। तो यानी ऑप्शन बी जो है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बच्चों।
सेकेंड पार्ट जो आएगा वो हमारा आएगा अर्थमेटिक टेस्ट का, यानी मैथ का एक तरीके से आप कह सकते हैं, ठीक है, गणित का। तो इसमें क्या होगा कि 20 क्वेश्चंस आएंगे और टोटल 12 टॉपिक्स हैं। यही 12 टॉपिक्स पे हमें पढ़ना है बच्चों, और बहुत टफ क्वेश्चंस नहीं आते हैं, आप चाहेंगे तो आप प्रैक्टिस करके इसे सॉल्व कर सकते हैं। पहला आएगा नंबर और न्यूमेरिक सिस्टम पे, यानी हमें दो तरह के न्यूमेरिक सिस्टम पढ़ने हैं, इंटरनेशनल और जो है इंडियन न्यूमेरिक सिस्टम, और हम रोमन को भी थोड़ा सा देख लेंगे। उसके बाद से four fundamental operation on whole number, पूर्ण संख्याओं पर जो है हमें देखना है। फैक्टर्स और मल्टीपल्स इंक्लूडिंग their property, यानी हमें एचसीएफ और एलसीएम देखना है। फिर हमें decimals and fundamental operations on them, यानी दशमलव संख्याओं पर जोड़ घटाना गुणा भाग देखना है। फिर conversion of fraction to decimal and vice versa, यानी दशमलव संख्याओं को भिन्न में बदलना और भिन्न को दशमलव संख्याओं में बदलना। फिर है measurement of length, mass and capacity, time and money, यानी हमें जो है मापन करना है लंबाई का, द्रव्यमान का, आयतन का, समय का और पैसे का, ठीक है। सेवेंथ है सिंप्लीफिकेशन ऑफ न्यूमेरिकल एक्सप्रेशंस, कुछ हमें भागुजोग वाले प्रश्न लगाने हैं। आठवां कह रहा है फ्रैक्शनल नंबर्स, ठीक है, addition and subtraction of like fraction and multiplication, केवल लाइक फ्रैक्शन के मल्टीप्लिकेशन देखने हैं हमें, ठीक है, और सब्सट्रैक्शन देखने हैं, अनलाइक फ्रैक्शन नहीं है इसमें। फिर है profit and loss, profit and loss यानी लाभ और हानि देखना है, जिसमें हमें विदाउट कैलकुलेशन ऑफ परसेंटेज, यानी परसेंटेज का कैलकुलेशन नहीं करना है, बहुत ईजी रहेगा। फिर हमें नेक्स्ट पेरीमीटर एंड एरिया, यानी परिमाप और हमें क्षेत्रफल देखना है, किसका किसका, पॉलीगॉन का, उसके बाद से स्क्वायर का, रेक्टेंगल का और ट्राइएंगल का, ठीक है, यानी बहुभुज का, वर्ग का, आयत का और त्रिभुज का। Types of angle and its simple applications, कोण के जो है हमें प्रकार देखने हैं और उनको कहाँ कहाँ हम अप्लाई करते हैं वो देखना है। उसके बाद से हमें देखना है डाटा एनालाइसिंग, केवल हमें बार डायग्राम, ग्राफ और लाइन चार्ट को स्टडी करना है। बहुत ईजी है, हम कर लेंगे। कुछ ऐसे एग्जांपल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, जैसे हमसे कह रहा है कि प्राइम फैक्टराइजेशन कीजिए थाउजेंड का, तो हम थाउजेंड का प्राइम फैक्टराइजेशन जब कर लेंगे बच्चों तो देखिए दो से करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच सौ, फिर दो से करेंगे ढाई सौ हो गया, फिर दो से करेंगे तो एक करने दो, दो दूनी चार, दो पचे दस, अब हम पाँच से करेंगे, फिर पाँच से करेंगे पच्चीस हो गया, फिर पाँच से करेंगे अगेन और ये वन आ गया। तो क्या हुआ, तीन बार दो है और तीन बार पाँच, तो ये हमें कहाँ दिख रहा है, तीन बार दो और तीन बार पाँच, तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा राइट हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट कह रहा है कि what is the average of first four odd number, यानी प्रथम चार विषम संख्याओं के जो है एवरेज निकालिए। तो प्रथम चार विषम संख्याएं हैं एक, तीन, पांच और सात, इनको हम जोड़ लेंगे, सात तीन दस, पांच एक सौ छह, तो सोलह हो गया। सोलह बटा कितनी संख्या है, एक दो तीन चार, चार से भाग दिया तो आ गया चार। आंसर क्या हो गया, ऑप्शन बी।
जो हमारा थर्ड पार्ट आएगा बच्चों वो आएगा लैंग्वेज टेस्ट यानी भाषा परीक्षण। The test consist of four passage, चार पैसेज होंगे बच्चों, हर पैसेज से पांच क्वेश्चन होगा और हमें पैसेज को केयरफुली पढ़ना है और आंसर करना है क्वेश्चंस को, यानी पैसेज के हिसाब से ही हमें क्वेश्चंस को आंसर करना है बच्चों, ठीक है। कभी कभी पैसेज में ही छोटा मोटा ग्रामर पूछ लेता है तो हम उसको भी देखेंगे। यहाँ पर इंग्लिश के पैसेज का एग्जाम्पल दिया है, तो चलिए हम इसको आपको सॉल्व करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पे कह रहा है, देखिए सबसे पहले आप क्या करिए, एक बार पैसेज को फास्ट रीड कर लीजिए। Forest are useful to US in many ways. They provide us with timber to build houses and make furniture. Forest also provide us with food for fuel and making paper. They provide shelter for birds, wild animals and insects. Forest bring rainfall. Existence of forest is very important for the preservation of the ecosystem. The fact that we have to care of an ecosystem is indisputably established. ठीक है, with wise use of the environment and its resources are essential for man's continued survival. फिर कह रहा है to preserve the ecosystem existence of that is essential. तो देखिए अभी हमने यहाँ पे पढ़ा, देखिए बच्चों कि existence of forest is very important for the preservation of the ecosystem. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फॉरेस्ट। नेक्स्ट कह रहा है अपोजिट ऑफ प्रिजर्वेशन। प्रिजर्वेशन मतलब बचाना, तो प्रिजर्वेशन का अपोजिट क्या होगा, डिस्ट्रक्शन, है ना, यानी खत्म कर देना, तबाह कर देना। Which one of the following is a not synonym of wise. तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा ग्रामर आ रहा है ना, तो वाइज मतलब बुद्धिमान, तो बुद्धिमान में ये देखिए सेंसिबल ये भी होगा, इंटेलिजेंस ये भी होगा, ह्यूमरस मतलब मजाकिया, जबकि जुडिशियस मतलब भी समझदार। तो यहाँ पर सी जो है ये हमारा इसका जो है सिनोनिम नहीं होगा, बाकी सभी हैं। फिर कह रहा है carpenters depends on forest because they provide. तो अब ये हमें पैसेज के हिसाब से भरना है, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं build houses and make furniture, तो फर्नीचर दिया हुआ है तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, कारपेंटर्स क्या करते हैं, फर्नीचर बनाते हैं, तो timber to make furniture, option C जो है वो हमारा सही हो जाएगा। Wild animal which become homeless if, कब होमलेस हो जाएंगे, अगर हम फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉयड कर देंगे तो जो है वाइल्ड एनिमल्स होमलेस हो जाएंगे। तो इस तरह से बच्चों छोटा सा पैसेज आता है, उसमें से आपको क्वेश्चंस करने होते हैं, ज्यादातर विलोम और यही आते हैं आपके। तो यहाँ पर बच्चों हमारा जो है ये हमने पूरा डिटेल में डिस्कस किया syllabus को अपने नवोदय विद्यालय के। नेक्स्ट वीडियो से हम एक एक टॉपिक को लेकर सॉल्व करेंगे। तो तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों।